Hello and welcome to NK digital point. So guys, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं नईम खान, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल NK digital point. किसी भी Loan या फिर Credit Card की ईएमआई टाइम से पे करने और ना करने का फ़ायदा और नुकसान आपको क्या होता है, आज मैं आपको यहाँ पर इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। ये वीडियो मैं आपके लिए ऐसे लेकर आया हूँ कि काफ़ी कमेंट्स मेरे पास ऐसे आते हैं जिसमें बोलते हैं कि भाई हमने Loan अप्लाई किया रिजेक्ट हो गया, हमने Credit Card अप्लाई किया रिजेक्ट हो गया, भाई क्या कारण है जो हमारे Loan और Credit Card बार बार रिजेक्ट हो रही हैं। तो गाइज देखिए, इसमें से एक कारण आपका Cibil score हो सकता है, क्योंकि आपका अगर Cibil score खराब है तो आपको कोई भी कंपनी ना तो Loan देगी और ना ही Credit Card देगी। और आपका Cibil score खराब कैसे होता है? किसी भी Loan या फिर Credit Card का पेमेंट टाइम से ना करने की वजह से। तो गाइज आज मैं आपको यहाँ पर यही बताऊंगा, किसी भी Loan या फिर Credit Card का टाइम से रीपेमेंट करने की वजह से आपको क्या नुकसान और क्या फायदा हो सकता है। अगर आप भी जानना चाहते हैं इस वीडियो को स्किप बिल्कुल मत करना, हो सके तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, और हाँ गाइस बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि आपको नई नोटिफिकेशन मिल जाए। सबसे पहले गाइस हम बात करते हैं कि अगर आप किसी भी Loan या फिर Credit Card का पेमेंट टाइम से करते हैं, यानी ईएमआई टाइम से देते हैं, तो आपको क्या फायदा होता है। अगर हम पहले फायदे की बात करें, जो सबसे बड़ा फायदा है वो ये कि आपका Cibil score बढ़ता है। जी हाँ गाइस, अगर आप टाइम से किसी भी Loan की ईएमआई का, Credit Card का पेमेंट करेंगे तो आपका Cibil score बढ़ेगा, और अगर आपका Cibil score बढ़ेगा तो आपको Loan और Credit Card मिलने के चांस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। दूसरा जो बड़ा फायदा आपको मिलता है, अगर आप टाइम से पेमेंट करते हैं किसी Loan या फिर Credit Card की ईएमआई का, गाइस आप उस पेनल्टी से बच जाते हैं जो किसी भी Loan ईएमआई या फिर Credit Card के डिले करने पर आपको देनी पड़ती है। एक्स्ट्रा चार्जेस आपको यहां पर देने पड़ते हैं, उनसे आप बच जाते हैं। और टाइम से अगर किसी Loan का रीपेमेंट आप नहीं करते हैं या फिर Credit Card का पेमेंट आप नहीं करते हैं तो उसके नुकसान क्या होते हैं गाइस? तो नुकसान आपको बहुत ज़्यादा होने वाले हैं। बहुत ऐसे मेरे भाई जो इग्नोर कर देते हैं Loan की ईएमआई या फिर जो है Credit Card के पेमेंट को, क्योंकि वो फर्स्ट टाइम Loan लेते हैं, वो सोचते हैं यार इससे क्या फ़र्क पड़ेगा, कोई बात नहीं, दो दिन चार दिन लेट हो गई कोई बात नहीं है। देखिए गाइज, शायद आपको पता ना हो क्योंकि आपके अकाउंट से पैसे कटते हैं उस टाइम जब आप किसी Loan ईएमआई का या फिर Credit Card का पेमेंट डिले करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस देने होते हैं और वो कट जाते हैं, शायद आपको पता ही नहीं होता। और जो सबसे बड़ा नुकसान है गाइज वो ये होता है कि आपका Cibil score घटता है गाइज, आपका Cibil score डाउन होता है। और एक वक्त ऐसा आता है जब आपको Loan या फिर Credit Card की जरूरत पड़ती है और आप Loan या फिर Credit Card अप्लाई करते हैं, उस वक्त कंपनी क्या देखती है? आपका Cibil score. और Cibil score किस चीज से बनता है? जब आप किसी का Loan का रीपेमेंट टाइम से करेंगे, Credit Card का पेमेंट आप टाइम से करेंगे, तब आपका Cibil score बढ़ेगा। और अगर आपने टाइम से रीपेमेंट नहीं कर रखा है किसी भी Loan या फिर ईएमआई का, तो गाइस आपका Cibil score घटेगा और कंपनी को वहां पर वो शो कर जाएगी कि भाई इसने तो टाइम से रीपेमेंट नहीं कर रखी है, इसको तो एक्स्ट्रा पेनल्टी लगी हुई है, ठीक है। तो क्या होता है, आपका Loan और Credit Card रिजेक्ट हो जाता है। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, देखिए मैं यहां पर bajaj finance का कस्टमर हूं। अगर आप देखेंगे गाइस अभी स्क्रीन पर आपको यहां पर bajaj Finserv नाम से एक वेबसाइट ओपन दिखाई दे रही है, मैंने ये ओपन कर रखी है। मैं इसका एक एग्जांपल आपको बताता हूं।
मेरे पास है बजाज emi card और अगर आप देखेंगे गाइस अभी स्क्रीन पर यहाँ पर मेरे लिए एक प्री अप्रूव्ड ऑफर है टू व्हीलर Loan का एक लाख पैंतीस हजार रुपए का। ये मुझे क्यों मिला है पता है क्यों मिला है? ये मुझे इसलिए मिला है कि मैंने बजाज emi card से जो भी प्रोडक्ट लिए उनकी जो ईएमआई है वो मैंने टाइम से पे की है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाऊं, ठीक है, मैं आपको दिखाता हूं एक बार जो मैंने यहाँ से अभी Loan लिए हैं और जिनको मैं क्लोज कर चुका हूं। जैसे मैंने व्यू ऑल पे क्लिक किया, यहाँ पर अगर आप देखेंगे अभी सबसे ऊपर यहाँ पर मेरा है बजाज emi card जो आपको दिखाई दे रहा है, जिसकी जो लिमिट है वो चौंसठ हज़ार पाँच सौ रुपये है और अवेलेबल लिमिट भी यहाँ पर चौंसठ हज़ार पाँच सौ है, क्योंकि मैंने अभी तक अभी जो है मैं इसको यूज़ नहीं किया है। जो मैंने Loan लिए थे उसका टाइम से रिपेमेंट कर दिया है और मेरे पास एक हेल्थ emi card भी है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये का प्री अप्रूव्ड ऑफर है, ठीक है। इसके साइड में आपको दिखाई दे रहा है एक लोन्स का टैब, मैं आपको यहाँ पर जाकर दिखाता हूँ, तब आपकी समझ में आएगा कि मैंने कितने Loan लिए हैं और टाइम से रिपेमेंट किया। देखिए गाइज यहाँ पर जो मेरे Loan थे वो चार Loan मैंने यहाँ से लिए थे, टाइम से रिपेमेंट किया, क्लोज हो गए। जब मैंने यहाँ पर टाइम से रिपेमेंट किया उसकी वजह से मुझे bajaj finance कर रहा है pre approved offer two wheeler loan के लिए। इतना ही नहीं गाइज, यहाँ पर आपको pre approved offer personal loan के लिए मिल सकता है, प्री अप्रूव्ड ऑफर आपको यहाँ पर Credit Card के लिए मिल सकता है, टू व्हीलर के लिए मिल सकता है, फोर व्हीलर के मिल सकता है। और ये खाली bajaj finance नहीं देगा, अगर आप टाइम से किसी भी Loan का या फिर Credit Card का रिपेमेंट करेंगे, emi Pay करेंगे, तो गाइस आपको जिस भी कंपनी में आप Loan अप्लाई कर रहे हैं वो कंपनी आपके cibil score को देख कर कि हाँ भाई यार इस बंदे ने बहुत अच्छी तरीके से टाइम का रिपेमेंट किया है, ठीक है, इसको कोई पेनल्टी नहीं लगी हुई है, चलिए इसको हम Loan ऑफर करते हैं। और गाइज मैं आपको बता दूं गाइज, जब आपको वहां पर Loan ऑफर मिलते हैं, देखिए बड़ा फायदा क्या होता है टाइम से किसी भी loan emi का पे करने पर, बड़ा फायदा ये होता है कि एक तो आपको बड़े Loan के लिए ऑफर मिलता है गाइस, जी हाँ आपको बड़े Loan के लिए ऑफर मिलता है और उस Loan पर इंटरेस्ट कम लगता है। जी हाँ गाइज, ये भी एक फ़ायदा होता है टाइम से किसी भी loan emi का पे करने पर। या फिर मान लीजिए अगर आप, मैं आपको एक, एक और एग्जांपल देता हूं bajaj finance का कि अगर आपने bajaj finance से कोई personal loan लिया है और आपने सारी की सारी ईएमआई टाइम से पे की है, मान लीजिए आपने 12 महीने के लिए कोई Loan ले रखा है और आपने 7 ईएमआई टाइम से पे की है, ठीक है, तो क्या करेगा bajaj finance, आपकी जो टाइम से पे कर रही है ईएमआई उसको देखते हुए आपको वो बजाज emi card के लिए ऑफर कर सकता है, बजाज Credit Card के लिए ऑफर कर सकता है, bajaj personal loan ऑफर कर सकता है दोबारा से कि भाई आप बड़ा Loan ले लीजिए, या फिर आपको होम Loan. यानी कुल मिला के बात गाइज ये है कि देखिए बजाज के कितने सारे प्रोडक्ट है, आप अगर देखेंगे बजाज के बहुत सारे प्रोडक्ट है। आपको यहाँ पर personal loan मिलता है, आपको होम Loan मिलता है, आप यहाँ पर जो है Credit Card अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप देखेंगे सबसे ऊपर यहाँ पर देखिए अप्लाई फॉर Loan का आपको यहाँ पर टैब दिखाई दे रहा है, सबसे ऊपर आप यहाँ पर personal loan, business loan, doctor loan और गोल्ड Loan ले सकते हैं। तो आपको यहाँ पर bajaj finance आपकी जो ईएमआई पे कर रही है उसको देखते हुए आपको इनमें से किसी भी Loan के लिए प्री अप्रूव्ड ऑफर कर सकता है। और प्री अप्रूव्ड ऑफर का फायदा पता है क्या होता है गाइस? प्री अप्रूव्ड ऑफर का फायदा होता है कि केवल पांच से सात मिनट के अंदर Loan आपके बैंक अकाउंट के अंदर आ जाता है।
ये फायदा होता है टाइम से किसी भी loan emi का पे करने पर। दूसरा गाइस देखिए यहाँ पर आपको ये ऑफर कर सकता है इंस्टा ईएमआई कार्ड के लिए। अगर आपने personal loan ले रखा है या फिर अगर आपने आपके पास इंस्टा ईएमआई कार्ड है यानी बजाज ईएमआई कार्ड आपके पास पहले से है तो आपको कर सकता है personal loan के लिए ऑफर, ठीक है। personal loan ले रखा है तो ईएमआई कार्ड के लिए, Credit Card के लिए ऑफर कर सकता है। Credit Card ले रखा है तो आपको इंस्टा ईएमआई कार्ड और Loan के लिए ऑफर कर सकता है। क्योंकि क्या होता है देखिए कोई भी कंपनी होती है वो देखते हैं कि हमारा कस्टमर सामने किस तरह का है। अगर आप अच्छी तरीके से Loan का रीपेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, टाइम से पे कर रहे हैं ईएमआई को, तो गाइस आपको वो कंपनी अपने जितने प्रोडक्ट होती है आहिस्ता आहिस्ता सारे के सारे के लिए ऑफर करती रहती है, ठीक है। डिपेंड करता है आपके एलिजिबिलिटी के ऊपर, आपकी सिटी के ऊपर कि वहां पर bajaj finance अवेलेबल है या फिर जो भी कंपनी से आप Loan ले रहे हैं वो अवेलेबल है या नहीं है, ठीक है। तो इसके अलावा देखिए यहाँ पर इनके पास को ब्रांडेड Credit Card भी है, इन्होंने आरबीएल बैंक के साथ में टाई अप करने के बाद Credit Card लॉन्च कर रखा है, डीबीएस बैंक के साथ टाई अप कर रखा है, ठीक है। एलिजिबिलिटी यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अगर आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर नहीं कर रहा है तो आप अपनी एलिजिबिलिटी यहाँ पर चेक कर सकते हैं Credit Card के लिए और Loan के लिए, ठीक है। तो ये फायदे आपको मिलते हैं गाइज अगर आप टाइम से रीपेमेंट करते हैं किसी भी loan emi का या फिर किसी भी Credit Card का। बात करते हैं अब ज़्यादा नुकसान की। देखिए गाइज नुकसान क्या होता है, अगर आपने मान लीजिए bajaj finance से कोई Loan लिया है और आप उसका टाइम से रीपेमेंट नहीं कर रहे हैं, यानी ईएमआई तो पे कर रहे हैं आप, अगर आपकी एक तारीख की ईएमआई आपके बैंक अकाउंट से कटती है तो आप उसको पे कर रहे हैं तीन तारीख में, चार तारीख में, ठीक है, दो दिन तीन दिन लेट, तो इससे आपको नुकसान क्या होगा, एक तो आपका cibil score तुरंत घटेगा, तुरंत डाउन जाएगा गाइस, ठीक है। और वहां पर आ जाएगा कि भाई आपने एक ईएमआई लेट की है, अगर आप दोबारा उसको करेंगे, ऐसे करेंगे, फिर दो बार हो जाएगा, तीन बार हो जाएगा, तो आपको क्या करेगा bajaj finance ने एक बार तो आपको Loan दे दिया, लेकिन सेकंड टाइम आपको शायद Loan या फिर Credit Card के लिए वो ऑफर करें, ठीक है। आप एक काम कर सकते हैं, आप अपना फ्री में cibil score यहाँ पर चेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको cibil score का एक टैब दिखाई दे रहा है, ठीक है, आपको यहाँ पर अच्छी तरीके से पता चल जाएगा, क्योंकि cibil score सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है गाइस। cibil score में आपको ये पता चल जाता है कि आपने कितने Loan का रिपेमेंट टाइम से किया और कितने Loan की ईएमआई आपकी डिले हुई या नहीं हो, जो भी है सब कुछ आपको यहाँ पता चल जाता है। प्लस आपका cibil score आपको यहाँ पर पता चल जाता है। देखिए आपको यहाँ पर cibil score चेक करना बहुत ही सिंपल और आसान होता है। देखिए यहाँ पर क्या है कि Cibil के साथ में टाई अप करने के बाद में bajaj finance आपका cibil score यहाँ पर बताता है, ठीक है, पावर्ड बाय Cibil है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है। यहाँ पर आपको यहाँ पर बताना होता है आपका first name, last name, mobile number, PAN card का नंबर, ठीक है, ये डिटेल आपको यहाँ पर देनी होती है। डेट ऑफ बर्थ, आपकी मंथली इनकम कितनी है या फिर सैलरी कितनी है, ठीक है, पिन कोड, सिटी और जो भी है आपको यहाँ पर बताना होगा। ये बोलते हैं कि भाई I looking मतलब आप यहाँ पर क्या देखना चाहते हैं, आप personal loan लेना चाहते हैं, business loan, gold loan, EMI card जो भी लेना चाहते हो आपको बताना है और सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद गाइज आपका cibil score आपके सामने आ जाएगा। और गाइज जब आप अपना cibil score चेक करेंगे ना, तब आपको पता चलेगा कि हमने कितनी गलतियां की है। क्योंकि क्या होता है गाइज, अगर आप टाइम से रीपेमेंट नहीं करते हैं, एक तो आपका cibil score डाउन होता है, कोई भी कंपनी Loan नहीं देती है, या फिर अगर देती है तो उसका इंटरेस्ट ज़्यादा होता है। उनको पता होता है कि भाई बंदा जो है सही नहीं है, टाइम से रीपेमेंट नहीं करते, रिस्क ले लेते हैं, लेकिन इंटरेस्ट आपको ज़्यादा देना होता है। Credit Card के लिए ऑफर जल्दी से नहीं मिलते हैं, बजाज ईएमआई कार्ड के लिए ऑफर नहीं मिलते हैं। अगर आप शॉपिंग करना चाहते हैं, शॉपिंग Loan नहीं मिलता, पे लेटर Loan नहीं मिलता, कुछ भी नहीं मिलता है आपको, आपका cibil score खराब होने की वजह से। तो गाइज इसलिए मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं कि आपको बता दूं, अगर आप किसी भी Loan या फिर Credit Card का टाइम से रीपेमेंट नहीं करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होता है गाइज। और इसी की वजह से आपको Loan और Credit Card के लिए ऑफर नहीं मिलते हैं, बार बार आपके Loan और Credit Card रिजेक्ट होते हैं और जब आपके Loan और Credit Card रिजेक्ट होते हैं दोबारा से फिर आपका Cibil score डाउन होता है। तो मैं आपको बोलता हूँ कि आप अगर किसी भी कंपनी से Loan या फिर Credit Card ले, उसका टाइम से रीपेमेंट करें, टाइम से ईएमआई पे करें, तो इसका बेनिफिट आपको बहुत ज़्यादा मिल जाएगा। कोई भी कंपनी आपको Loan के लिए ऑफर कर सकती है, बड़े Loan के लिए ऑफर कर सकती है, Credit Card के लिए ऑफर कर सकती है, ठीक है। और bajaj finance में अगर आप चाहते हैं Loan अप्लाई करना तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। बजाज फिन bajaj finance में जाकर आप personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। डायरेक्टली आप bajaj finserv dot in पर जाएंगे, यहाँ पर जाकर आप personal loan Credit Card के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मुझे उम्मीद आपको समझ आ गया होगा क्या बेनिफिट होता है टाइम से किसी भी Loan या फिर ईएमआई का पेमेंट करने पर। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूले। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, आज के लिए बस इतना ही।